गुरुतेग भादुर जी के चार सोवे परकाश पर्व के इस अफसर परिहाई करतित हुए हैं। गुरुतेग भादुर जी के सर्वचे बलिदान और मानवता के प्रती अपने जीवन को समर्पित करना। हम सब के लिए एक प्रेणा मैं तो साथियो आज यही कहना चाहूंगा कि बाल शिशु में गुरुतेग भादुर जी को एक ऐसा वाक्या था जब उनकी माता जी ने उनको तियार करकर किसी के विवा के लिए बेजा और सर्दियों के दिनों में उनने सडक के किनारे उस समय के रस्ते के किनारे एक गरीब बच्चे को ठंड में ठटूरतावा देखकर अपने कपड़े उसको दान दे दिये और बापिस घर लोटे तो उनकी माता जी ने पूछा कि इतनी सर्दी में कपड़े दान करकर तू आ गया उस समय उन द्वारा ये कहना कि किसी के जीवन के लिए अपने जीवन को त्याक करना एक बहुत बड़ी बात थी और उनके अंतिम सन तक धरम कैसे मजबूत हो कैसे आगे बड़े उसके प्रतिकारे करना हम सब के लिए एक प्रेड़ना है और अरंजेब के शाषन में जब बड़ी मात्रा में दरम परिवर्तन देश भर में चल रहा था उस समय उस मुगल सेंसा के विरुद जब कश्मीरी पंड़तों का एक समू उनके पास आकर उस समय के चक नानकी आज के अनंदपुर साहब की पावंधरा पर मिला तो गुरुतेग भादुर जी ने एक बात कही थी कि औरंजेब को बोल देना कि पहले मेरा धरम परिवर्त करके देखे फिर औरों का कराने का काम करें और ये एक ऐसी चितावनी औरंजेब को दी जिसने उस मुगल शेंचा को इलाकर रखने का काम किया निरंतर अर्याणा के अलग-अलग हिस्से से होकर और पुरुतेग भादुर जी ने पटना तक जाकर दार्मिक खेकता कैसे रहे, धरम कैसे बड़े, धरम को कैसे अपनाया जाए इसके उपर कारे किया और जब 1965 के अंदर पहली बार उनको दमतान साब से मुगल सल्टनत के लोगों ने गिरिफ्तार किया उस समय से लेकर अन तक भी उनने यही लड़ाई लड़ी कि धरम परिवर्तन को रोका जाए धरम के खिलाफ जो कदम उठाये जा रहे हैं उसके विरुद लड़ाई लड़ी जाए और कैसे गुरु के वानी को आगे बढ़ाया जाए साथियों मैं तो इतना बोल सकता हूँ कि जिस समय दिल्ली के चांदरी चौक के अंदर गुर्तेग भादुर जी के तीन साथियों को भाई सती दास भाई मती दास और भाई देयाला जी को उनके सामने अलग-अलग परकार से शहीद किया गया उस समय भी गुरुतेग भादुर जी ने एक बार भी और अन्जेब की सल्तनत के आगे यह एसास नहीं होने दिया और जब उनका भी शीश जड़ से अलग किया गया तो उस समय जब उनके साथियों ने उनकी पार्थिव शरीर को ले जाएकर हर्याना के ही सोनिपत के ही एक गाव में लाने का काम किया शाथियों गुरुतेग भादुर जी के पार्थिव शरीर को जब मुगल सल्तनत ने बापिस लाने की डिमांड करी तो उस समय हर्याना के बेटे ने अपना धड़ अलग करकर कुशाल सिंग दहिया जी ने और अपनी जगे गुरुतेग भादुर जी को मुगल सल्तनत के आगे पेश करवाड़े का काम किया और आज उस सोनिपत की पावन दरा पर बड़ खाल्चा के नाम से वो स्तान पूजा भी जाता है मैं तो इस पावन अफसर पर जो उनकी कुर्बानी है जो एक मिसाल हम सब के लिए हम सब को मिलकर उनको नमन भी उनको प्रेड़ना भी अपने जीवन में बनानी चाहिए मैं तो अंत में इतना ही बोलना चाहूँगा कि पाच पीडियों का बलिदान गुरु अर्जन देव जी से लेकर हम आगे बाबा जुजार सिंग जुरावर सिंग के प्रती देखते हैं और मैं यह मानता हूँ जिस परिवार के पाच पीडियों ने बलिदान देकर धरम को कैसे जिन्दा रखा जाए कि कदम उठाया है हम सब के लिए वो प्रेड़ना है अनके आप सब यहाँ आए आज इस चारसोवे प्रकाश पर्व में आपने आकर सारी साथ संगत ने आकर गुरुत एक भादुर जी के प्रती अपने समर्पन को दिखाया मैं आपका आबारी हूँ दुबारा वाइ गुर्धी दा खालजा, वाइ गुर्धी दुछश्ट